हेलो फ्रेंड्स, periods के दौरान महिलाओं को कई समस्याओं से गुजरना पड़ता है। periods में पेट के निचले हिस्से में दर्द होना एक सामान्य बात है। कई महिलाओं को यह दर्द थोड़ा कम होता है तो कई महिलाओं को बहुत तेज दर्द झेलना पड़ता है। periods में दर्द के कारण रोज़मर्रा के कामों में भी दिक्कतें होने लगती हैं। periods के दौरान कमर, पेट और पैरों के दर्द से अधिकतर महिलाएं परेशान रहती हैं। कई महिलाएं periods के दर्द को कम करने के लिए पेन किलर्स का सहारा लेती हैं, लेकिन इन दवाओं के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। आप periods के दर्द को कम करने के लिए कुछ होममेड ड्रिंक्स पी सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि periods के दर्द को कम करने के लिए आप कौन से ड्रिंक्स पी सकते हैं। periods के दर्द को कम करने के लिए पिए ये ड्रिंक्स। गुनगुना पानी। periods के दर्द से छुटकारा पाने का सबसे सरल और सस्ता इलाज है पानी। पानी पीने से न केवल दर्द में राहत मिलेगी बल्कि डिहाइड्रेशन की समस्या भी नहीं होगी। अगर आपको periods में बहुत दर्द या ब्लॉटिंग हो रही है तो भरपूर मात्रा में पानी पिए। हालांकि फ्रिज में periods में फ्रिज का ठंडा पानी ना पिए। आपको periods के दर्द को कम करने के लिए हमेशा गुनगुने पानी का ही सेवन करना चाहिए। इससे आपको periods क्रैम्प्स और ब्लॉटिंग से जल्द राहत मिलेगी। अदरक की चाय। periods के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप अदरक की चाय पी सकते हैं। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो दर्द और ऐंठन को कम करने में मदद करते हैं। periods में तेज दर्द या हैवी ब्लीडिंग की समस्या से छुटकारा पाने के लिए अदरक की चाय का सेवन बहुत फायदेमंद है। इसके लिए एक गिलास पानी में एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके डालें। इसे उबालने के बाद छान लें। इस ड्रिंक्स को गुनगुना करके पिए। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा शहद भी मिला सकते हैं। स्मूदी। periods के दर्द को कम करने के लिए आप ताज़ी हरी सब्जियों की स्मूदी बनाकर भी पी सकते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियों में भरपूर मात्रा में विटामिन, आयरन और मिनरल्स होते हैं। इससे शरीर को जरूरी पोषक मिलता है और periods क्रैम्प्स को कम करने में मदद मिलता है। इसके लिए आप पालक स्मूदी बना सकते हैं। इसमें आप सेब या अदरक भी शामिल कर सकते हैं। इस स्मूदी को पीने से गर्भाशय की मांसपेशियां रिलैक्स होगी और दर्द ऐंठन से जल्द राहत मिलेगी। कैमोमाइल की चाय। periods के दर्द को कम करने के लिए कैमोमाइल की चाय भी काफ़ी फायदेमंद होती है। कैमोमाइल में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जिससे दर्द और ऐंठन में राहत मिलती है। इसके अलावा कैमोमाइल में मूड को रिलैक्स करने वाले गुण भी होते हैं।
periods के दौरान कैमोमाइल की चाय पीने से दर्द को कम करने में मदद मिलती है और मूड भी अच्छा होता है। सौंफ की चाय। सौंफ की चाय पीने से periods का दर्द कम हो सकता है। सौंफ में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जिससे periods में दर्द और ऐंठन को कम करने में मदद मिलती है। सौंफ की चाय बनाने के लिए एक कप पानी में एक चम्मच सौंफ को डालें। इसे दो से तीन मिनट तक उबाल लें, फिर इसे छान कर और ठंडा करके पिए। periods में तेज दर्द और ऐंठन की समस्या से अधिकतर महिलाएं जूझती है। periods का दर्द कम करने के लिए आप गुनगुने पानी, अदरक की चाय, कैमोमाइल टी, स्मूदी और सौंफ की चाय का सेवन कर सकते हैं। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.